भाड़ में जाए ऐसी रीसेल वैल्यू यार, तो धोखा ही बोलूंगा भाई कि कस्टमर को नहीं पता है। इससे ज़्यादा अगर आप लोड गाड़ी पे डालते हो तो आपका टायर कभी भी फट सकता है। वो भाई कंपनियां कैसे दे रही हैं पाँच पाँच हज़ार में भाई, भले किसको बुरा लगा हो भाई, कोई ये मानता हो, लेकिन भाई सच्चाई तो यही है। और दूसरों को देख के कभी। हेलो जी, welcome back to channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे और फुल में से अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे होगे। आप होगे विक्रम भाई ये कौन सा तरीका आज वीडियो स्टार्ट करने का, बिल्कुल टायर के पास बैठे हो। जी हाँ बिल्कुल मैं टायर के पास बैठा हूँ और भाई इस टायर की और भाई बहुत सी गाड़ियों में जो टायरों में आपके साथ हो रहा है धोखा, उससे भाई आज पर्दा उठाएंगे हम कि भाई क्यों करती हैं कंपनीज भाई ऐसा हमारे साथ। भाई चलो ठीक है, हमको तो नॉलेज है, हम उस चीज़ से पार पा लेते हैं। हालांकि देखो नुकसान तो हमारा भी होता है, सबका होता है, लेकिन सबसे बड़ी बात यहाँ पे ये है कि भाई अपनी Jimny की जो Modifications हैं वो अब तक स्टार्ट क्यों नहीं हुई हैं। तो मॉडिफिकेशन में सबसे पहला जो नंबर आता है वो आता है भाई अपने टायर्स का। टायर्स भाई हमने अभी तक Jimny के अपने भाई चेंज नहीं कराए हैं और तकरीबन अपनी गाड़ी भाई 4000 किलोमीटर चलने वाली है। तो 4000 किलोमीटर चलने के बाद क्या आपको टायर की वो रीसेल वैल्यू मिलेगी? भाड़ में जाए ऐसी रीसेल वैल्यू यार, रीसेल वैल्यू है ही नहीं इस टायर की, तो करेंगे क्या उस रीसेल वैल्यू का। यही बात रमन भैया ने मुझे बताई थी कि विक्रम भाई आप चला लो इस गाड़ी को, इतना चलाना है चलाओ, क्योंकि इस टायर की कोई रीसेल वैल्यू नहीं है। जी हाँ मैं आपको क्लियरली बता रहा हूँ, Jimny में जो स्टॉक ये वाला टायर आता है इसकी भाई सच्चाई आपको क्लियरली बताऊंगा। और अकेली Jimny की नहीं भाई, और भी बहुत सी कंपनीज हैं जो भाई करती हैं आपके साथ धोखा। तो धोखा ही बोलूंगा भाई कि कस्टमर को नहीं पता है भाई, आप ऐसे कुछ भी डाल के दे दोगे नहीं, कि बिल्कुल ही ख़त्म टायर नहीं होती है, लेकिन जो इसकी क्वालिटी होती है उसके ऊपर भाई कॉम्प्रोमाइज़ किया जाता है। जब हमारे टायर की रीसेल वैल्यू ही नहीं है तो चाहे वो 4000 चले, 5 चले या 1000 चले, करना तो उतने का ही है। वीडियो को भाई कंप्लीट देखना ताकि ना आपके टायर से रिलेटेड आज सारे जितने भी डाउट है ना क्लियर कर दूंगा। मतलब कौन सी प्रोफाइल डालनी चाहिए, कैसे आपको टायर चेक करना है, कहाँ उसकी मैन्युफैक्चरिंग डेट होती है, सारा टोटली ना इस वीडियो में आपको मिलेगा। और भाई अपनी Modifications कब होंगी वो भी आपको इस वीडियो में आज पता लग जाएगा। तो सबसे पहले आए थे भाई अपने Jimny के टायर के ऊपर। तो भाई कंपनी इसके अंदर अपने को टायर प्रोफाइल देती है 195 80 R15 और इसके जस्ट साथ में लिखा हुआ देखो 96 S। इसको देखना, इसका मतलब होता है जितने भी यहाँ पे लेटर्स वर्ड्स लिखे जाते हैं उसका भाई मतलब होता है, ऐसे ही नहीं लिखे जाते। तो सबसे पहले तो यही समझाता हूँ 195 क्या है, टायर की ये चौड़ाई में आ गया। उसके बाद 80 क्या है, किसी गाड़ी में 60 होता है, किसी में भाई 65 होता है, किसी में 35 होता है, लो प्रोफाइल टायर हो जाता है ना। तो ऐसे भाई क्या होता है, जितना ये है उसका 80% यहाँ पे होता है। उसके बाद 15 जो आपका रिम की प्रोफाइल है, जैसे 15 इंच है तो वो। अब सेम ये 195 का टायर अपनी एक्स्ट्रा में भी डला था भाई, लेकिन एक्स्ट्रा में ये अलग प्रोफाइल थी। ये 195 का जो साइड वॉल है उसकी वो 65% थी, तो इसलिए उसकी साइड वॉल कम थी। यहीं पे अगर आप इसको 70 कर दोगे तो 195 का 70 हो जाएगा यहाँ पे। तो इस तरीके से भाई ये टायर प्रोफाइल होती है। तो आज मैंने आपको ना पूरा डिटेल में बता दिया, नहीं तो मैं नॉर्मली यही बोलता हूँ ना मिनिमम 50 होनी चाहिए, मिनिमम 60 होनी चाहिए। तो इस तरीके से ये तो हो गया यहाँ तक। उसके बाद जो अगला नंबर है वो है 96 एस। अब 96 और एस का क्या मतलब है? 96 है जो आपका पे लोड और एस जो टायर किस प्रोफाइल का कितनी स्पीड लिमिट तक जाएगा। जो एस प्रोफाइल होती है वो आपका मैक्सिमम 180 किलोमीटर पर आवर तक जाता है। बहुत सारी टायर प्रोफाइल्स होती है, वी होता है जो आपका 240 तक जाता है, जेड होता है जो 250 तक जाता है, डब्ल्यू होता है, एल होता है, बहुत सारी प्रोफाइल्स होती है टायर्स की। मोस्टली आपने देखा होगा कि ये जो टायर है 195 80 आर फिफ्टीन, ये हमारे लाइट जो कमर्शियल व्हीकल्स होते हैं ना उनके अंदर यूज़ होता है। जैसे टाटा का योद्धा हो गया, महिंद्रा पिकअप हो गया, इनके अंदर ये टायर प्रोफाइल यूज़ की जाती है। यहीं पे किया है भाई कंपनियों ने धोखा, क्या किया है, उसी टायर को हल्का करके ये टायर बना दिया भाई। अब इस टायर की जो रीसेल वैल्यू आती है वो मार्केट में आती है दो से ढाई हज़ार रुपये। दोबारा अगर आप ये नया टायर लेने जाते हो तो ये मार्केट में है भी नहीं, दुकानदार इसको रखता भी नहीं है। जिन लोगों ने भाई पहले जिप्सी चलाई होगी या जिन्होंने अभी जिमनी चला रहे होंगे, जिन्होंने अपना टायर अपग्रेड किया होगा, तो मोस्टली आपने देखा होगा कि जिप्सी के अंदर जो हम टायर डालते थे पहले 215 75 15 टायर साइज डलता था हमेशा अपग्रेड में, हमेशा यही टायर साइज डलता था जो आर्मी में यूज़ होती है उनमें वही चलता, लेकिन उस टाइम पे वो टायर थ्री प्लाई होता था। ये सिंगल प्लाई टायर है भाई। जो साइड वॉल है ना बहुत ज़्यादा कमज़ोर है, इतना लोड नहीं ले सकती है। बात लोड की आई है तो जो 96 है वो लोड का है। 96 मतलब इज इक्वल टू 710 किलो तक ये वज़न उठा सकता है। 710 मल्टीप्लाई बाय 4 हो गया 2840, 2840 के जी। 1210 तो अपनी जिमनी का ही वेट हो गया। तो जितना जिमनी का वेट है उतना ही लोड ये गाड़ी लेके चल सकती है। तो ये हो गया टायर की लोड। इससे ज़्यादा अगर आप लोड गाड़ी पे डालते हो तो आपका टायर कभी भी फट सकता है, भी हो सकता है मतलब उस टायर में। तो उन्होंने ये मैक्सिमम लिमिट बता रखी है। ठीक है, इस गाड़ी के लिहाज से ठीक है, ये टायर हल्का बना, लेकिन यहीं पे अगर आप पिकअप ट्रक्स के अंदर टायर आता है उसकी पेलोड कैपेसिटी आपको अलग मिलेगी, उस पर आपको एल टी भी लिखा मिलेगा। एक चीज़ और मैं इसमें आपको दिखाता हूँ कहाँ पे है। एक दिन मैं ऐसे बैठा तो मैं देख रहा था कि क्या चीज़ है। ये देखो, कोई भी चीज़ बनती है देखो उसके अंदर ज्वाइंट तो होता ही है। यहाँ पे देखो थोड़ा सा टायर दबा हुआ है, ठीक है, इसको इंडुलेशन बोलते हैं। जब हम टायर को ज्वाइंट करते हैं, प्लाई चढ़ती है, तो इसमें क्या कर रखा है टायर को, ये देखो, ये देख रहे हो, गाड़ी का टायर हाथ से इजीली दबता नहीं है, ये देख रहे हो, ये देखो यहाँ से दबा रहा हूँ वहाँ से उठ रहा है। तो ये देख लो सिंगल प्लाई टायर है। मानता हूँ गाड़ी के अंदर इतना लोड नहीं है, इतना वज़न नहीं है, लेकिन भाई ऐसी भी क्या बचत करनी कि भाई बिल्कुल ही हल्का टायर दे रहे हो। साइड वॉल अच्छी है लेकिन ज़रा सा भी कुछ शार्प इस पर हल्का सा लग गया टायर तभी फट जाएगा। और इसी कारण से ये टायर हल्का है, इसीलिए इस टायर की रीसेल वैल्यू नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। बताया मैंने आपको कि नया तो ये टायर मार्केट में है ही नहीं, पाँच हज़ार के राउंड का ये टायर मान लो, रीसेल में दो ढाई हज़ार का ही मिलेगा भाई। तो और कौन डलवाएगा इसको कबाड़ को भाई, टायर को कोई ना डलवाएगा भाई बाद में इस टायर को, कौन लेगा इस टायर को। अगर मान लो ये थोड़ा सा हैवी होता, इसकी साइड वॉल थोड़ी सी मजबूत होती, तो मान लो ये पिकअप ट्रक्स में यूज़ हो जाता भाई, उनको सस्ता पड़ जाता, वो अपना गाड़ी में लगा लेते। लेकिन भाई इतना हल्का टायर लोड वाली गाड़ी कैसे लगाएगी अपनी गाड़ी में, नहीं लगेगा भाई। तो ये टायर टोटली वेस्ट है। ये मैं जब तक इसको चला रहा हूँ चला रहा हूँ, उसके बाद तो ये टायर वेस्ट ही है भाई। तो जिमनी में या जिप्सी में जितने भी रिप्लेसमेंट्स जाती हैं वो 215 75 15 के आते हैं। ईजिली अवेलेबल टायर साइज है भाई ये, जो अपना महिंद्रा बोलेरो के अंदर लग के आता है, ये वो वाला टायर साइज मैंने आपको बताया। ये तो चलो अपनी जिमनी की बात है। इसके अलावा भाई थार, थार जब लॉन्च हुई थी तो उसके अंदर अपने को, जो नई वाली की बात कर रहा हूँ मैं, जो अभी चल रही है जनरेशन, उसके अंदर अपने को 18 इंच के व्हील्स मिलते हैं। अब 18 इंच के व्हील्स तो भाई X U V seven double O में भी आते हैं। X U V seven double O का 235 प्रोफाइल का जो टायर है वो थार के 255 प्रोफाइल से महंगा है। हालांकि 255 65 18 तो बड़ी प्रोफाइल हुई ना, लेकिन 235 60 18 महंगा है क्योंकि वो टायर की क्वालिटी अलग है। दो कंपनियों ने टायर बनाए थे भाई, एक एम आर एफ ने बनाया था, एक सी एट ने बनाया था। सी एट ने आया था ना सी जेड ए आर जो लिखा हुआ था, वो टायर अब आता नहीं है, वो डिसकंटिन्यू हो गया है। पुराने टायर्स होंगे जो होंगे, अब एट ने उसको सी एट क्रॉस ड्राइव कर दिया है ए टी करके। तो भाई कंपनी ने देखा ना कि टायर तो चल ही नहीं रहा, बीस बीस पच्चीस पच्चीस हज़ार में टायर ख़त्म हो जा रहे थे, कोई ग्रिप नहीं कोई कुछ नहीं। थार जैसी गाड़ी को तो भाई ज़बरदस्त ग्रिप चाहिए ना, जब ग्रिप ही नहीं मिलेगी और टायर चलेगा ही नहीं तो फ़ायदा क्या। अब वो टायर मैं आपको बताता हूँ, वो टायर पाँच हज़ार का था नया और एम आर एफ वाला पाँच सात सौ उससे महंगा था। तो पाँच से छः हज़ार के बीच में वो नया टायर, अट्ठारह इंच का टायर जो पंद्रह हज़ार से ऊपर का आता था, वो भाई कंपनियां कैसे दे रही हैं पाँच पाँच हज़ार में। कहीं ना कहीं तो क्वालिटी से कॉम्प्रोमाइज़ किया है ना भाई, भले किसको बुरा लगा हो भाई, कोई ये मानता हो, लेकिन भाई सच्चाई तो यही है कि आप क्वालिटी से कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे थे। हाँ आप ये कह सकते हो ज़रूरत नहीं है, इतना पे लोड नहीं है, ये नहीं है, तो भाई पता नहीं लगता कब कहाँ क्या हो जाएगा। रोड पे चल रहे हो, गाड़ी के ब्रेक्स और टायर्स ही आपके अच्छे नहीं हैं तो फिर क्या करोगे आप। सबसे मेन होता है टायर, ब्रेक्स और रात के टाइम पे आपकी गाड़ी की हेडलाइट। ये तीनों चीज़ अगर आपके पास ढंग की नहीं है तो फिर गाड़ी आपकी किसी काम की नहीं है। अकेली मारुति नहीं है भाई जो हल्का टायर दे रही है, महिंद्रा भी दे रही है और भी कंपनीज हैं। अगर मैं और इसको डिटेल में जाऊंगा ना तो मैं आपको और भी काफ़ी कंपनीज का बता दूंगा कि कंपनियां भाई कौन सा टायर दे रही हैं। पहले के टाइम पे हमारे को ये होता था, अरे नहीं भाई जो कंपनी टायर दे रही है ना वो ज़्यादा बढ़िया। हालांकि भाई पहले कंपनीज इतनी कॉस्ट कटिंग टायर्स में नहीं करती थी, लेकिन अब करने लगी हैं भाई। इसको बचत करनी है, प्रॉफिट भी कमाना है, वो कहाँ से कमाएंगी। वेरिएंट वाइज आपने देखा होगा, नीचे वाले वेरिएंट में आपको छोटा टायर मिलता है, फिर ऊपर वाले वेरिएंट में जाओगे फिर टायर प्रोफाइल चेंज हो जाती है, फिर टॉप एंड वेरिएंट में जाओगे फिर टायर प्रोफाइल चेंज हो जाती है।
तो कंपनीज क्यों करती हैं ऐसा? ठीक है, वो तो वेरिएंट अलग अलग बना रही हैं, पर कॉस्ट कटिंग तो हो ही रही है ना कहीं ना कहीं। तो मैं यही कहूँगा कंपनी से कि भाई एक टायर से, हालांकि कंपनीज को बहुत बचत हो जाती है भाई इतने पैसे में, क्योंकि उनका तो बल्क में माल बनता है, बल्क में ऑर्डर जाता है कंपनी को और कंपनी बना के दे देती है, तो वो चीज़ है। अब ये तो कहने को ब्रिजस्टोन का टायर है, है ना, जैसा ऑर्डर जाएगा वैसा ही माल आएगा। सेम जैसे चाइना में हम जैसा ऑर्डर देने जाएंगे वैसा माल हमारे इंडिया में इंपोर्ट होगा। अगर हम अच्छी क्वालिटी का माल वहाँ से लेके आएंगे तो अच्छा ही माल आएगा ना। लेकिन जो अपने इंपोर्टर्स हैं, ये नहीं कह रहा सारे इंपोर्टर्स ख़राब हैं भाई, <laughs> गलत मत लेना इसको, लेकिन कुछ लोग जो ये सोचते हैं अरे कोई नहीं भाई बिक जाएगा, दे देंगे, लोग ले लेंगे, ये धारणा गलत है। ये धारणा अब बदल लो भाई। लोग बहुत समझदार हो गए हैं, सबके पास दिमाग है भाई। अच्छी चीज़ लाओगे तो अच्छे रेट पे ही बेचो, गलत चीज़ लाओगे मैं कहता हूँ सस्ते को छोड़ो यार, मत लाओ उसको। अब वापस आते हैं भाई टायर्स के ऊपर कि टायर्स की ना कौन कौन सी प्रोफाइल होती है, कौन सी गाड़ी के अंदर आपको कितनी स्पीड वाला टायर डलवाना चाहिए। सबसे ज़्यादा जो टायर हमारी गाड़ी में डलता है वो डलता है भाई एच का, जो लास्ट में एच लिखा होता है। अब जैसे अपनी स्कॉर्पियन है उसके अंदर जो टायर प्रोफाइल है वो लगी तो ये two seventy five forty five R twenty, लेकिन पेलोड कितना है, उसकी स्पीड का कितना है, रेटिंग जो होती है वो वन टेन एच है। अब वन टेन आपका पेलोड कितना ले लेगा, एक हज़ार साठ किलो। तो चार टायर हो गए, इतना हो गया आपका। चार टायरों में भाई four thousand two hundred forty, बयालीस सौ चालीस, साढ़े बयालीस सौ किलो गाड़ी अपना लोड उठा सकती है उन टायर से। तो ये ना भाई जो जो गाड़ी जितना लोड उठा सकती है उसका लगभग आप ये मान के चलो जितना गाड़ी का वजन है उतना ही डबल मान के चलो, उतना आपका जो टायर है उतनी पेलोड कैपेसिटी का होना चाहिए। और एच जो है वो स्पीड का होता है भाई two ten kilometre per hour, यानी दो सौ दस किलोमीटर पर आवर तक आपका वो टायर चल सकता है, उससे ज़्यादा मत भगाना भाई। तो उससे ऊपर भगाना सेफ भी नहीं है। एक टायर की वही बात है ना, एक रेटिंग लिमिट होती है, उतना ही वो टायर भाग सकता है। आता है आपका वी प्रोफाइल का टायर, वो चलता है आपका दो सौ चालीस किलोमीटर पर आवर तक की स्पीड पे। डब्ल्यू जो है वो आपका two seventy kilometre per hour की स्पीड तक चल सकता है। आता है आपका वाई स्पीड का टायर जो आपकी स्पोर्ट्स कार्स में यूज़ होता है, जैसे तीन सौ किलोमीटर पर आवर की जो स्पीड होती है उतनी स्पीड तक वो टायर जा सकता है। खाली भाई गाड़ियाँ ही नहीं होती, सेडान्स भी होती हैं, वैन भी होती हैं, पिकअप वैन्स भी होती हैं, लाइट कमर्शियल व्हीकल्स भी होते हैं, उनमें क्या प्रोफाइल लगती है। जैसे आपने मोस्टली देखा होगा, जैसे टाटा एस, छोटा हाथी, पिकअप ट्रक जो भी हैं सारे, इनमें आपने टायर्स पे देखा होगा साइड में एल टी लिखा होता है, तो वो आपका लाइट कमर्शियल ट्रक के लिए होता है। ऑफ रोड टायर्स पे भी आपने देखा होगा, जैसे पंद्रह इंच में इकतीस साढ़े दस पंद्रह एल टी लिखा हुआ आता है, वो भी आपका हैवी ड्यूटी टायर होता है जो ऑफ रोडिंग में यूज़ होता है। वो टायर भाई मैंने अपनी थार में डलवा रखा था, इकतीस साढ़े दस पंद्रह, मैक्सिस का टायर था वो। एक प्रोफाइल आती है क्यू प्रोफाइल, जो मोस्टली अपने इंडिया में भाई यूज़ नहीं होती क्योंकि ये विंटर टायर्स होते हैं। हमारे इंडिया में इतनी विंटर ज़्यादा दिन तक रहती नहीं है ना, ऊपर नॉर्थ इंडिया में, अपर में मनाली साइड, ऊपर लद्दाख में बर्फ़ रहती है, वहाँ पे जो परमानेंट बंदे रहते हैं उनकी गाड़ियों में शायद कभी आपको देखने को मिले। अगर आपको याद हो जाखड़ की एंडेवर में जो टायर फटा था वो विंटर टायर था। अब विंटर टायर को आप नॉर्मल रोड पे यूज़ करोगे वो फूल जाएगा और फिर एकदम से कभी भी फट सकता है, क्योंकि उसको भाई विंटर के हिसाब से डिज़ाइन किया गया है। मैं काम करता हूँ, पूरी लिस्ट आपको यहाँ पे स्क्रीन पे लगाता हूँ, आप आराम से उसको देख लो कौन सा टायर कितनी स्पीड तक का है। इतना तो भाई आज आपको पता क्लियरली लग गया होगा कि ये टायर्स की हमारी रेटिंग्स होती है। इस तरीके से आपको टायर लेना है। एक चीज़ और आपको बताता हूँ, हालांकि वीडियो मैंने पहले भी बताया था, टायर्स की मैन्युफैक्चरिंग आपको कैसे पता लगेगी। अब देखो यहाँ पे लिखा हुआ है, उल्टा है हालांकि ये, मैं आपको दिखाता हूँ, two zero twenty three, twenty three is the year, और भाई जो ट्वेंटी है वो आपका वीक है। जो टायर है ये बीसवें हफ्ते का दो हज़ार तेईस का बना हुआ टायर है। तो जब भी आप टायर लेते हो, साल डेढ़ साल के अंदर का बना हुआ होना चाहिए जब आप टायर की अपनी रिप्लेसमेंट लेने के लिए जाते हो। और एक टायर प्रोफाइल बड़ी करने से गाड़ी की माइलेज पे, पिकअप पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये वहम है काफ़ी लोगों को कि यार मैं बड़ा साइज़ डाल दूंगा तो पिकअप घट जाएगा, माइलेज हमारी घट जाएगी। नहीं, ऐसा नहीं है। छोटे इंजन्स पे मानता हूँ कि फ़र्क पड़ता है, लेकिन पंद्रह सौ सीसी से ऊपर के जो इंजन होते हैं उन पे इतना फ़र्क नहीं पड़ता भाई। स्टीयरिंग पे हल्का सा उन्नीस बीस का फ़र्क ज़रूर आएगा भाई, क्योंकि टायर थोड़ा सा चौड़ा होता है और बड़ी प्रोफाइल डालेंगे उस हिसाब से स्टीयरिंग आपका रिस्पॉन्स करेगा। अब जिमनी के अंदर डालने को तो भाई हम सोलह इंच भी डाल सकते हैं, सतारह भी डालोगे ना, बीस बीस इंच भी डाल रखा है, लेकिन भाई बीस इंच के लिए तो भाई फिर आपको <laughs> गाड़ी को लिफ्ट भी करना पड़ेगा, सस्पेंशन पे भी वर्क करना पड़ेगा, क्योंकि जो इसका स्टॉक सस्पेंशन है वो इस टायर की प्रोफाइल के लिए पंद्रह और सोलह इंच की प्रोफाइल के लिए बहुत बढ़िया सस्पेंशन है, कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आप नॉर्मली अपनी गाड़ी को रोड पे चलाते हो, हल्की फुल्की ऑफ रोडिंग भी करते हो इससे, तो भाई ये गाड़ी आपको मना नहीं करेगी, इसका सस्पेंशन आपको बहुत बढ़िया फील देगा। हाँ, अगर आप बड़ा टायर साइज़ डालते हो, शौक है भाई, जैसे मुझे बड़े टायर साइज़ का थोड़ा सा शौक है, और अगर हम भी इसके अंदर उतने बड़े टायर साइज़ डालेंगे तो शायद हम भी गाड़ी को लिफ्ट करा लें। तो वो तो भाई टायर प्रोफाइल पे डिपेंड करता है कि भाई हमारी गाड़ी लिफ्ट होगी या इसी हाइट पे रहेगी। लेकिन इस बार जिमनी के अंदर भाई मैं टोटली ना, मैं ये नहीं कहता कि मैं इसको ऐसी वैसी, लेकिन जैसी भी मैं इसको बनाऊंगा बिल्कुल टोटली डिफरेंट होगी ये बाकी जिमनी से। काफ़ी चीज़ें सेम भी रहेंगी, लेकिन डिफरेंस जब आपको दिखेगा, जब बिल्कुल इसकी मोटिवेशन लास्ट कंप्लीट हो जाएंगी, उसके बाद आप हो गए विक्रम भाई जिमनी तो आपने बनाई है, है ना। जिमनी को हम ऐसी रखेंगे कि हम जैसे मर्जी टेरेंस पे इसको ले जाएं, वहाँ पे ये अपनी फुल परफॉर्मेंस देगी। क्योंकि टायर से रिलेटेड तो भाई मैंने आपके आज डाउट बहुत सारे क्लियर कर दिए, लेकिन फिर भी अगर आपके कोई डाउट्स रह जाते हैं तो आप वीडियो में मुझसे पूछ सकते हो, आने वाले वीडियोस में मैं आपको उनका जवाब दे दूंगा। और एक बात और बता देता हूँ लास्ट में जाते जाते कि कोई भी गाड़ी का ज़रूरी नहीं है कि आपको टायर चेंज करना ही करना है। भैया आप यूँ कह दो कि विक्रम भाई आप तो कह रहे थे, ना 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 ना, बहुत सी कंपनीज ऐसी हैं, प्रीमियम कार्स जो बनती हैं, और भी बहुत सी ऐसी गाड़ीज़ हैं जिनमें कंपनी टायर प्रोफाइल सही देती है गाड़ी के अकॉर्डिंग, एक टायर साइज़ अप करने में कोई हर्जाना नहीं है, कोई बुराई नहीं है, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि हर गाड़ी के अंदर ही आपको वो टायर प्रोफाइल चेंज करना है। कमी जिस गाड़ी में होगी उसमें तो मैं आपको बता ही दूंगा, और अगर मान लो जो ठीक है वो ठीक ही है भाई। और काफ़ी लोग हैं जिनकी रनिंग बिल्कुल कम रहती है और यूसेज कम रहता है, तो भाई आप अपना उसी व्हील्स पे चलाओ, क्यों खाम खाम में खर्चा करते हो, कोई ज़रूरत नहीं खाम खाम में पैसे वेस्ट करने की। और दूसरों को देख के कभी कोई चीज़ नहीं करनी चाहिए। मैंने अगर कोई चीज़ आपको बताई है तो उसको आप ये चेक करके देखो कि ये चीज़ मेरी गाड़ी पे मेरे अकॉर्डिंग ठीक है या नहीं है। ठीक हो तो उस चीज़ को फॉलो करो, अगर आपको ठीक नहीं लगता तो बिल्कुल भी उस चीज़ को फॉलो मत करो। मैं कभी भी आपको फोर्स नहीं करता, मैं आपको चीज़ बता सकता हूँ, दिखा सकता हूँ, कह सकता हूँ कि भाई ये चीज़ ऐसे है, लेकिन फोर्स नहीं कर सकता, ना ही मैं आपको कभी फोर्स करूँगा। तो ये था भाई अपना टायर से रिलेटेड एक इन्फॉर्मेशनल वीडियो, जिसमें मैंने आपको क्लियरली सारा बता दिया। हाँ भाई <laughs> अब हो गए जिमनी के टायर चल रही है भाई, क्योंकि काफ़ी सवाल मेरे पास आ रहे थे। कई भाई रास्ते में मुझे मिलते थे, विक्रम भाई अलॉय चेंज नहीं करा रहे, टायर नहीं डलवा रहे, ये घिस जाएंगे। तो फिर मैंने चलते चलते उन भाइयों को बता ही दिया, मैं भाई ये चीज़ है इसलिए मैं नहीं करा रहा हूँ। और एक चीज़ और भी फिर भी मैं आपको बताता हूँ, ये देखो ना जो ट्रेड है वो टायर का यहाँ से स्टार्ट होता है। मोस्टली ये टायर ना भाई यहाँ से ट्रेड ऐसे ही होना चाहिए। कॉस्ट कटिंग तो कर रखी है इस टायर में भाई, क्लियरली कर रखी है, दिख रहा है कि कहाँ से इस टायर को कहाँ बनाया गया है। प्लाई भी कम कर दी, मटेरियल भी हल्का कर दिया। और अकेला उस तरफ इंडुलेशन नहीं है भाई, यहाँ पे भी है, देखो ये के ये देखो मैं उंगली से फील कर सकता हूँ, देखो यहाँ एकदम से नीचे जाती है उंगली, डाउन है। ये तो मैंने टायर में अब हवा भी बहुत कम कर रखी है। वैसे कंपनी भी रेकमेंड कम ही करती है, जिप्सी में भी जिमनी में भी। जिप्सी में तो हम बहुत कम रखते थे, मैं अपनी थार में भी अराउंड 25 के अराउंड रखता था जब टायर्स में हवा, क्योंकि सस्पेंशन उस टाइम तो भाई उसके अंदर लीफ स्प्रिंग आता था ना, इसमें तो फिर भी कॉल स्प्रिंग है। चलो भाई बहुत बुराई कर ली इस टायर की, आपको बहुत ज्ञान भी मिल गया होगा वीडियो में। फिर भी कोई कमी पेशी रह गई हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मिलेंगे अब आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care and live the life to fullest. और बहुत जल्दी अब आपको ज़्यादा इंतज़ार नहीं कराएंगे, आपको जिमनी की मॉडिफिकेशंस मिलेंगी।